एक बार और ना आप उनके पास गए थे, आदर्श आनंद जी के पास, हाँ, एक वीडियोस बना करके लाए थे, बड़ा वायरल होने के लिए लाए थे ना, वायरल तो हुए थे, लेकिन जब उधर से काउंटर मिला था तो वीडियो डिलीट भी कर दिए थे। सात सौ रुपये वाला माइक उठा करके पत्रकार बन जाता है, उस वक्त आपका मुंह नहीं खुलता, उस वक्त एक शब्द नहीं बोलने के लिए आते हैं। जय हिंद दोस्तों, यहाँ पर अभी हम बात करेंगे, कुछ लोग हैं जो कि आदर्श आनंद जी को लेकर के एक आ, मुद्दा, एक न्यूज़ बनाए हैं कि आदर्श आनंद ने बोला है कि हम दो मिनट में पत्रकार बन जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको इस घटना की जानकारी दे दूं, इसकी पूरी कहानी आपको पहले बता दूं कि sonu sood जी बिहार आए थे, एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम का आयोजन किया गया था जिसमें Manish kashyap जी ने आदर्श आनंद जी को बुलाया था। उसके बाद आदर्श आनंद जी जब पटना आए तो किसी कारणवश manish kashyap जी फ़ोन रिसीव नहीं कर पाए और आदर्श आनंद जी इस प्रोग्राम में, इस आयोजन में शामिल नहीं हो पाए, जिसके बाद आदर्श आनंद को थोड़ा सा बुरा लगता है। और बुरा क्यों ना लगे, कोई कलाकार जब उसको लेकर के लगातार मेहनत करे, उसको उस प्रोग्राम के लिए बहुत कुछ सोचे, अब बहुत कुछ मेहनत करके, परिश्रम करके उसकी तैयारी करता है और उसके बाद उसको उस कार्यक्रम में नहीं आने दिया जाता, नहीं बुलाया जाता है। और भागलपुर से पटना आने के बाद, मतलब उस जगह पे पहुंचने के बाद जब वो कार्यक्रम अटेंड नहीं कर पाएंगे तो किसी को भी बुरा ज़रूर लगेगा। उसके बाद आदर्श आनंद जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत कुछ बताया, अपना दर्द बताया, लोगों को हंसाया, माहौल को शांत भी किया, सब कुछ नॉर्मल भी किया। लेकिन उसके बाद फिर मैं बताता हूँ आपको, लेकिन उसके पहले इस बात को ख़त्म कर दूँ कि आदर्श आनंद जी के प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद manish kashyap जी उनसे बातचीत करते हैं और कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के माफ़ी भी मांगते हैं। लेकिन आ, उसके बाद एक और बात होती है कि sonu sood जी खुद पोस्ट करते हैं आदर्श आनंद जी को और उनसे उनको लेकर के काफ़ी सहानुभूति भी दिखाते हैं और काफ़ी अच्छा लाइन भी बोलते हैं। लेकिन कुछ लोग अब यहाँ पे शुरू होते हैं। आदर्श आनंद जी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ना एक लाइन बोलते हैं, बोलते बहुत कुछ हैं, आ, बहुत अच्छी अच्छी बातें भी बोलते हैं, लेकिन एक लाइन वो बोले थे जिसको लेकर के मुद्दा बन गया। मुद्दा या क्या किस टॉपिक पे बना बता दूं आपको। उन्होंने कहा था कि पत्रकार हम दो मिनट में बन जाएंगे, हम दो मिनट में पत्रकार बन सकते हैं, इस टाइप का उन्होंने बोला। और उसके बाद कुछ पत, कुछ लोग हैं जिन्होंने इसको लेकर के एक हाईलाइटेड मुद्दा बनाया और वीडियो बना डाला, इस मकसद से कि व्यूज़ तो आएंगे भाई, आदर्श आनंद का नाम है। उसके बाद फिर क्या होता है, मुद्दा क्या था यहाँ पर कि मैं दो मिनट में पत्रकार बन सक बन जाऊंगा। तो वो काउंटर में कोई इस पर एक वीडियो बनाते हैं कि मैं दो मिनट में कलाकार भी बन जाऊंगा। भैया सबसे पहले भक्ति, आप जो भक्ति कर रहे हैं ना वो सबको सब, सब सबको दिख रहा है आप क्या भक्ति करना चाह रहे हैं, है ना। और सबको जान भी रहे हैं आपको और पहचान भी रहे हैं कि आप किस तरह से भक्ति कर रहे हैं। भक्ति इसमें मत करिए, ये मुद्दा ख़त्म था, मुद्दा को ख़त्म करने दीजिए। पत्रकार वर्सेस कलाकार, इस पे फिर से एक मुहिम मत चलवाइए। जब कोई भोजपुरी का सिंगर, भोजपुरी का एक्टर, भोजपुरी का गायक, भोजपुरी इंडस्ट्री वाले जब बोलते हैं कि 700 वाला माइक उठा करके, 700 रुपये वाला माइक उठा करके पत्रकार बन जाता है, उस वक्त आपका मुंह नहीं खुलता, उस वक्त एक शब्द नहीं बोलने के लिए आते हैं। लेकिन अब जब कुछ पत्रकार आपके जैसे जैसे कुछ बड़े-बड़े पत्रकार भी जब ऐसा वर्ड बोलते हैं कि आ, कोई भी माइक उठा लेता है, लेकर के मुंह में ठुस ठुस के माइक पूछने चला जाता है, उस वक्त भी आपकी बोलती नहीं निकलती, उस वक्त भी आप इस पर नहीं बोलेंगे क्योंकि आ, नहीं बोल पाएंगे, व्यूज़ नहीं आएंगे। और जब आदर्श आनंद और आदर्श आनंद ने अपना और भी कुछ बहुत दर्द बताया, उसके बाद ये भी बताया कि हम 2 मिनट में क्यों नहीं बन सकते भाई, 2 मिनट में पत्रकार, आज़ादी है उनको, काहे नहीं बोलेंगे हम बन जाएंगे 2 मिनट में पत्रकार। उसको लेकर के आप मिर्च मसाला बना लगा करके एक वीडियो बना दिए कि हाँ चलिए अपलोड कर देते हैं, व्यूज़ आएगा ही आएगा। लेकिन आपको बता दूं सर, आ, इसमें आपकी पूरी की पूरी भक्ति दिखती है और कहीं ना कहीं अंधभक्ति भी दिखती है। जब एक बार और ना आप उनके पास गए थे, आदर्श आनंद जी के पास, हाँ, एक वीडियोस बना करके लाए थे, बड़ा वायरल होने के लिए लाए थे ना, वायरल तो हुए थे, लेकिन जब उधर से काउंटर मिला था तो वीडियो डिलीट भी कर दिए थे। देखिए आप कभी बोलते हैं, आप इस वाले वीडियो में बोले हैं कि मैं पत्रकार नहीं हूं, आप भी पत्रकार नहीं, किन्हीं को किन्हीं के साथ वीडियो बनाए थे तो आप बोले थे, और कभी बोलते हैं कि हम ही पत्रकार हैं। पहले आप ये कंफर्म कर लीजिए कि आप पत्रकार हैं या नहीं हैं। और दूसरी बात, आप आपका काम होता है ना कि पत्रकार का काम होता है ना कि सवाल पूछना, जो भी घटना है, जो भी गलत है उसको बताना, ना कि ख़त्म हुए मुद्दे को फिर से एक उठा करके पत्रकार वर्सेस कलाकार की लड़ाई लड़वा देना। मैं आपसे निवेदन करूंगा कि इस तरह की पत्रकारिता ना करें। आपको सभी लोग पसंद करते हैं, इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि आपका सारा वीडियोस बहुत ही एनालिसिस करके, बहुत ही अच्छे से उस पर छानबीन करने के बाद आप बनाते हैं। लेकिन अब आप ऐसा ऐसा बनाएंगे तो सर आप पे भी कहीं ना कहीं सवाल खड़े हो जाएंगे। खैर मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, अभी चाहूँगा इजाज़त, तब तक के लिए जय हिंद।